शेमारू के नए वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें।
शुक्रिया की कोई ज़रूरत नहीं है। हम इस घर के नौकर हैं और आप सबके लिए काम करना वो हमारा फ़र्ज़ है।
gaurav, gehna को बख्शीश दे दो। gaurav, यहाँ आओ। gehna, ये gaurav और मेरी तरफ से तुम्हारे लिए बख्शीश।
कल तक पापा परिवार के सामने हमारी बेइज्जती करा करते थे, लेकिन अब नौकरों को हमारे सर के ऊपर बिठा दिया है। हमसे बर्दाश्त नहीं होता।
तो क्या करोगे तुम?
कुछ भी कुछ भी जिससे जिससे हम लोग पावरफुल बन सके, रूल कर सके।
जिससे क्या? देखो श्लोक, इस समय तुम क्या करना चाहते हो इससे ज्यादा ये सोचना जरूरी है कि इस समय हमें क्या करना चाहिए।
मतलब?
मतलब ये कि अगर इस घर में हमारे लिए कुछ अच्छा हो सकता है तो gaurav और gehna का इस घर से जाना बहुत जरूरी है।
उन दोनों के जाने से हमें क्या फायदा होगा?
फायदा? अरे फायदा ही फायदा है, क्योंकि जब gehna को चोट दो तो gaurav को तकलीफ होती है, और जब gaurav को तकलीफ देंगे तो उर्वशी पगला जाएगी।
पर ये होगा कैसे?
थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। मुझे पूरा यकीन है कि इस ड्राइवर और उस नौकरानी के बीच कुछ तो खिचड़ी पक रही है। हमें बस उस खिचड़ी का पता करना है और इस आग में थोड़ा सा घी डालना है। स्वाहा।
इसमें कोई ना कोई सुराग तो ज़रूर होगा जिससे पता चल सके कि वो लड़की कौन है और कहाँ है। साहब जी ने कहा था कि कि ये पच्चीस साल पुरानी बात है, तो हमें पच्चीस साल पहले देखना होगा कि वो कि वो कौन कौन से गांव गए थे, कौन सी कौन सी रैली की थी उन्होंने। हाँ, यही तीन गांव के अस्पताल में हमें ढूंढना होगा, यहीं से कुछ पता चलेगा हमें।
मालिक, ये ये हमारी बख्शीश है।
Gehna ये ये पैसे वापस दे दो।
नहीं देंगे हम।
ये लो, ये हमने अपनी पहली कमाई से लिया था। जब से तुम आई हो तब से तुम्हें देने की सोच रहे हैं, क्योंकि हमारी हर चीज पर सबसे पहला हक तुम्हारा है। हम बचपन से देख रहे हैं कि कैसे तुम्हें कपड़ों पर चित्रकारी करना पसंद है। हमारे हमारे रुमाल पर भी हमारा नाम गोद दिया करती थी, तब से इसे संभाल कर रखे। अब तुम ना अपनी चित्रकारी इस पर बना सकती हो, और क्या पता तुम अपने खुद के ऑर्डर्स पूरे करने लग जाओ।
नहीं मालिक, इसकी हमें कोई जरूरत नहीं है। हमें फुर्सत ही कहाँ मिलेगी घर के सारे काम करने से कि हम ये सब करें।
पर Gehna, यहाँ पर तुम प्रिंस की देखभाल करने के लिए आई हो, ये घर के काम करने के लिए नहीं। और बाकी चीजों से तुम्हें बाकी कामों से वक्त मिले ना मिले, ये तुम्हारे भविष्य का सवाल है। और अगर
ये लीजिए, हम यहाँ दूसरा gaurav बनने नहीं आए, हम Gehna बनकर खुश हैं और हम यही रहना चाहते हैं। gaurav, हमें माफ कर देना, हम तुम्हें दुखी नहीं करना चाहते थे, लेकिन इस वक्त तुम्हारा हमसे दूर रहना यही सही होगा। हम तुम्हारी नफरत सह सकते हैं, लेकिन तुम दो औरतों के बीच फंसे रहो, ये हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। हमें कमजोर नहीं पड़ना है, हमें वो लड़की को ढूंढना है। ये तो किसी अस्पताल की रसीद लग रही है। जीवन संगम अस्पताल।
ये पता तो यही है। इसका मतलब ये रसीद ये ये तीनों गांव में से इसी गांव के अस्पताल की लग रही है। इसका नंबर, हाँ इसका नंबर पता करते हैं। मिल गया नंबर। हम यहाँ फोन करके पूछते हैं। हो सकता है शायद शायद वो लड़की उसने इसी अस्पताल में जन्म लिया हो।
आप जिस नंबर पर कॉल करना चाहते हैं वो बंद है।
फोन क्यों नहीं लग रहा? इन चारों नंबर में से हम हम तीन नंबर लगा चुके हैं, लेकिन कहीं भी हमारा संपर्क नहीं हो पा रहा है। अब बस चौथा नंबर। हे महादेव, इस बार कोई फोन उठा ले।
हेलो, हाँ जी बताइए।
हेलो, जीवन संगम अस्पताल। हमें पूछना था कि चौबीस साल पहले एक एक लड़की ने आपके अस्पताल में जन्म लिया था, तो हमें उसके कागज पर, पर
अरे वो हमारी ब्रांच तो बीस साल पहले ही बंद हो चुकी है। मैं तो अब रिटायर हो गया हूँ।
बंद। अच्छा ठीक है, वहाँ का कोई कर्मचारी, किसी का पता, किसी का नंबर जिससे हम हम बात कर सके?
वहाँ के सारे कर्मचारियों को पटना के किसी अस्पताल में शिफ्ट किया गया था, क्योंकि उस अस्पताल में आग लग गई थी। और अब तो वो जगह खंडहर है, वहां तो केवल अब शराबी घूमते हैं।
अच्छा ठीक है, अगर अगर हमें वहां से किसी कोई को, कोई पैदा हुआ हो उसके कागज चाहिए, कोई कोई जन्म पत्रिका चाहिए, तो वो हमें कैसे मिलेगी?
हाँ, वहीं खंडहर में दब गए होंगे।
खंडर में?
आप चाहें तो वहां जाके देख सकती हैं।
हाँ खंडर। अच्छा जी जी ठीक है, धन्यवाद। अब हम खुद इस अस्पताल में जाकर जांच करेंगे। शायद हो सकता है कि साहब जी की बेटी का सुराग हमें यहीं से मिल जाए, क्योंकि अब अब बस ये एक ही जगह है जहां हमें कोई उम्मीद नजर आ रही। हे महादेव, हमारा साथ दीजिएगा। ओम नमः शिवाय।
ये गांव वाली इतनी रात गए अपना चेहरा छुपा के बाहर कहाँ जा रही है? जरूर कोई कांड करने जा रही होगी, जाके देखती हूँ। Thank you भगवान जी, आज सुबह ही मैंने आपसे कहा और आपने मुझे मौका दे दिया। अब आएगा मजा।
हम यहाँ दूसरा gaurav बनने नहीं आए, हम gehna बनकर खुश और हम यही रहना चाहते हैं।
जी भाभी।
gaurav, रात को ग्यारह बजे gehna घर से बाहर कहीं जा रही है। देखो तो कहीं तुम्हारी फ्रेंड किसी मुसीबत में तो नहीं है।
जी जी हम देखते हैं। gehna इतनी रात को कहाँ जा सकती है?
अब आएगा मजा।
उधर देखते हैं, आज तो लड़की हाथ लगी है।
हाँ, यहाँ कुछ हो सकता है।
उर्वशी दीदी, उर्वशी दीदी,
हिम्मत कैसे हुई तुम्हारी मेरे कमरे में आने की?
वो हमने अभी अभी gaurav को बाहर जाते हुए देखा ना, तो सोचा पूछ ले आपने दवाई ली है या नहीं, इसलिए आ गए।
gaurav इस वक्त बाहर गया है?
हाँ, हमने अभी देखा वो gaurav और gehna दोनों बाहर गए हैं, शायद वो दोनों।
एक और शब्द नहीं, gaurav मेरा पति है, वो एक नौकरानी के साथ नहीं घूमेगा।
उर्वशी दीदी, आप शायद भूल गई, gaurav पहले gehna का दोस्त है, आपका पति उसके बाद है। अब तुम्हारी बारी उर्वशी, करो हंगामा।
gaurav!
वो रही लड़की, पकड़ो उसे।
कहाँ गई वो लड़की? कहाँ है? कहाँ गई वो लड़की?
शायद उधर की तरफ गई है।
चलो।
रुको gehna, पहले हमें यह बताओ कि तुम उस खंडर में क्या कर रही थी?
तुम ये राज किसी को भी बता नहीं सकती, सुधा को भी नहीं, वरना सब कुछ तबाह हो जाएगा।
gehna, हम तुमसे कुछ पूछ रहे हैं, तुम वहां पर क्या कर रही थी? gehna तुम्हें
gaurav, तुम्हें हमारी कसम है, हमसे कुछ मत पूछो। इस वक्त तुम्हारे कोई भी सवालों का जवाब नहीं है हमारे पास।
gehna तुम
आधी रात को मेरा पति एक नौकरानी के साथ क्या कर रहा है?
मैडम, हम gehna से मिलने नहीं आए थे। हमें लगा ये इतनी रात को कहीं बाहर जा रही है तो हम सिर्फ इसे रोकने के।
तो इतनी रात को कहां गुलछर्रे उड़ा रही थी कि मेरे पति को तुम्हें बचाने आना पड़ा? बोलो gehna. इसकी चुप्पी बता रही है कि जरूर कोई ना कोई गड़बड़ है।
gehna, अरे बताओ मैडम जी को कि हम तुमसे मिलने नहीं आए थे।
हम चाहकर भी सच नहीं बता सकते। सच कहा तो साहब जी का राज बाहर आ जाएगा, और अगर हमने झूठ बोला तो मेम साहब gaurav पर शक करेंगे। अब हम क्या करें?
gaurav की कसम खा के बोलो gehna कि तुम दोनों कहां गए थे? सच बताओ gehna, और मुझे पता है कि तुम सच ही बोलोगे, क्योंकि gaurav तुम्हारी जिंदगी में इतना मायने रखता है कि उसकी झूठी कसम तो नहीं खाओगी तुम।
बस, हम बताते हैं सच। हमें एक पुरानी प्रॉपर्टी खरीदनी थी। बेचने वाला कह रहा था कि वो सरकारी जमीन पर है। उसी की जांच पड़ताल करने के लिए हमने gehna को भेजा था।
पापा, लेकिन मैं
उर्वशी, हर छोटी बड़ी बात पर ऐसे गुस्सा करना सही नहीं होता। gehna को कुछ काम भी हो सकता है और हमें उसकी निजी जिंदगी में दखल देने की कोई जरूरत नहीं है। तुम अपने पति पर भरोसा रखो।
माँ तो gehna का साथ देती ही थी, अब आप भी gehna का साथ देने लग गए। पता नहीं इस लड़की ने आप सब पर क्या ही जादू कर दिया है।
उर्वशी, ऐसी बात नहीं है। हम बस तुम्हें समझा रहे हैं कि गुस्सा करने से पहले, कुछ बोलने से पहले आसपास का माहौल देख लिया करो। हम आम जनता नहीं हैं। अगर यहाँ पर मीडिया होती, रिकॉर्ड करती और तुम्हें गलत बताकर हमें बदनाम कर सकती थी। वैसे भी मीडिया में तुम्हारे बारे में बहुत कुछ आ चुका है, हम और सुनना नहीं चाहते। उर्वशी, तुम अंदर जाओ।
ये पापा जी को हो क्या गया है? अपनी लाडली बेटी को छोड़कर ये gehna की इतनी तरफदारी क्यों कर रहे हैं?
gaurav, तुम अंदर जाओ।
साहब जी, अस्पताल के रिकॉर्ड्स वो आपकी डायरी से मेल खा रहे थे, लेकिन वो अस्पताल सालों पहले जल गया। लेकिन हाँ, उसके कुछ कर्मचारियों के बारे में हमें पता चला। वहाँ एक नर्स थी, वो अधिकतर गांव में ना बच्चे पैदा करवाने जाती थी। बस एक बार उसका पता लग जाए।
कौन सा गांव है?
वो दो गांव है साहब जी, एक गोखेड़ा और दूसरा रामगढ़।
रामगढ़। रामगढ़ ही होगा। वो हमेशा कहती थी हमारे राम रामगढ़ आए हैं। अगर वो नर्स मिल गई तो सच का पता चल जाएगा।
जी साहब जी, और उम्मीद है कि शायद उस नर्स का पता कल शाम तक हमें मिल जाए।
आज हमें पुरानी चीजों में मिल गया था, शायद तुम्हारे कुछ काम आए। ये उसकी आखिरी निशानी है जो उसने हमें दी थी।
अच्छा हुआ हम वापस आ गए, नहीं आते तो इनकी बातें कैसे सुन पाते। पर अब हमारा शक यकीन में बदलता जा रहा है। कुछ खिचड़ी तो जरूर पक रही है यहाँ पर। हमें नजर रखनी होगी ताकि हम इनका भांडा फोड़ सकें।
ठीक है साहब जी।
आज बहुत समय बाद वंश हमारे शहर में है। इससे पहले कि हमारे विरोधी उससे रिश्ता बढ़ाएं, हमें उसके स्वागत में आज शाम को एक बड़ी पार्टी रखनी चाहिए। इससे हमारे व्यापारिक रिश्ते और अच्छे होंगे।
हाँ पापा, आप एकदम सही कह रहे हैं। हम अभी जाके उनको इनवाइट करते हैं।
नहीं श्लोक, तुम नहीं। gaurav, तुम जाओगे। gaurav ने वंश से अच्छे रिश्ते बनाए हैं, इसलिए न्योता लेकर भी तुम ही जाओगे।
हम और श्लोक भैया दोनों साथ में चले जाते हैं। अगर घर का एक बेटा जाएगा तो वंश जी को भी थोड़ा अच्छा लगेगा।
ठीक है।
एक बार इनका कल रात वाला राज हमारे हाथ लग जाए, फिर बताते हैं इन्हें कि हमारे पति के अपमान का बदला क्या होता है।
अच्छा है वंश घर आ रहे हैं आज। आज हम उनको gehna का काम दिखाएंगे ताकि वो भी उस gehna को देख सकें जिसे हम देखते हैं। एक बार उन्होंने gehna का काम देख लिया ना तो वो आगे उसके साथ काम जरूर करना चाहेंगे।
शायद इससे हमें वो नर्स का नंबर मिल सकता है।
जी मेम साहब। अच्छा, इसे इस्त्री कर दे हम?
नहीं बेटा, ये तुम्हारे लिए,
ये हमारे लिए?
ये आज तुम पार्टी में पहनोगी।
ये नहीं नहीं माँ जी, हम हम ये सब कैसे पहन सकते हैं? नहीं।
ये लो, हमने तुम्हें बेटी कहा है, क्या एक माँ अपनी बेटी के लिए इतना भी नहीं कर सकती?
आपने बेटी कहा है हमें, इसीलिए हमारा फर्ज है कि हम हम इस घर के काले टीके को ढूंढ कर लाए। आपने हमें जितना प्यार दिया है उसके बदले में इस परिवार के लिए ये करना धर्म है हमारा।
बस बहुत हो गया। कल रात को पापा और आज माँ। इस gehna को हमेशा के लिए रास्ते से हटाना ही पड़ेगा। आज की पार्टी में मैं इसे खत्म कर दूंगी।
आइए आइए वंश जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए। दोस्तों, आज हम आप सबको अपने एक खास मेहमान से मिलाना चाहते हैं जिनके आने से पार्टी में चार चांद लग गए। मिलिए मिस्टर वंश अग्निहोत्री से। ये हमारे पार्टी के सबसे बड़े फाइनेंसर हैं। एक बार जोरदार तालियां हो जाएं इनके लिए।
हम।
Interesting, very interesting.
Ma'am, आपके लिए पार्सल आया है।
इस बॉक्स में जहरीला बिच्छू है। अब जैसे ही तुम ये बॉक्स खोलोगी, ये बिच्छू तुम्हें डस लेगा। उसके बाद ना तुम कभी मेरी जिंदगी में दखल दे पाओगे ना मेरे परिवार की। ये बॉक्स ना gehna को देना है, ठीक है?
ओके। gehna, तुम्हारे लिए गिफ्ट भेजा है।
ये गिफ्ट हमारे लिए?
जी हाँ।
किसने भेजा होगा ये? हम यहाँ सबके सामने ये गिफ्ट नहीं खोल सकते। हेलो, क्या सच? आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
उर्वशी बेटा, यहाँ आओ।
जी पापा।
जी एक एक मिनट।
नौ बजे से पहले यहाँ पहुँच जाओ, वरना वो चली जाएगी।
नहीं नहीं नहीं, हम समय से पहुंच जाएंगे। आप आप फिक्र मत करिए, हम हम पहुंच जाएंगे। हे महादेव, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अब तो हमें वो नर्स बता ही देगी, उसके पास जाकर हम पता करते हैं।
अरे gehna,
जी
मेहमानों को नाश्ता सर्व करो। जाओ।
हाँ, अभी कर देते हैं। सात पैंतालीस हो गए हैं, हमें जल्दी निकलना पड़ेगा।
अब
माफ कीजिए, वो हमारा ध्यान नहीं था।
वही तो मैं कह रहा हूं, आपका ध्यान है कहाँ?
वो
अरे वंश जी, आप gehna से तो पहले भी मिल चुके हैं, कभी इनका काम देखिएगा, बहुत टैलेंटेड है।
Really interesting, very interesting. तो बताइए कब देख सकते हैं आपका काम?
फिर कभी। दरअसल हम अभी बहुत व्यस्त हैं, हमें हमारे काम से फुर्सत ही नहीं। मिलते हैं फिर।
हम अभी आए थोड़ी देर में।
श्योर।
gehna, क्या किया तुमने? अरे इतना बड़ा आदमी तुम्हारा काम देखना चाह रहा है और तुम ऐसे चली आई। तुम क्या छुपा रही हो हमसे? तुम्हें बताओ, तुम क्या छुपा रही हो हमसे?
कुछ भी नहीं, और कुछ नहीं बताना है हमें, कुछ बनना भी नहीं है हमें। हम नौकरानी हैं, वही ठीक है। हमें माफ करो gaurav, चले जाओ यहाँ से।
दोस्तों, आप सबके डांस के बिना तो ये पार्टी रूखी सूखी लग रही है, तो आइए सब लोग डांस फ्लोर पर आ जाइए। gaurav यहाँ आना। उर्वशी बेटा, gaurav, तुम दोनों डांस नहीं करोगे तो अच्छा नहीं लगेगा।
जी, हम डांस वांस नहीं करते।
gaurav बेटा, जाओ जाकर डांस करो, ऐसे खड़े रहोगे तो अच्छा नहीं लगेगा। जो कहते हैं चुपचाप करते जाओ, वरना जिस gehna की जान के लिए तुमने इतने पापड़ बेले हैं उसकी जान लेना हमारे लिए बहुत मामूली बात है।
बहुत देर हो रही है।
I am sorry Gehna, गलती से जूस गिर गया। एक डस्टर लाकर इसे क्लीन कर दो।
जी अभी कर देते हैं।
जब तक हमें पता नहीं चल जाता कि तुम कहाँ जाने के लिए इतनी बेचैन हो रही हो, तब तक तो तुम कहीं नहीं जाओगी।
मेरे हसी अब ना जा कहीं, आ मेरी जिंदगी।
आना ही पड़ा सजना, जालिम है दिल की लगी।
बिन तेरे सनम।
जब कोई बात बिगड़ जाए, जब कोई मुश्किल पड़ जाए, तुम देना साथ मेरा ओ हमनवा। जब कोई बात बिगड़ जाए, जब कोई मुश्किल पड़ जाए, तुम देना साथ मेरा ओ हमनवा। न कोई है न कोई था जिंदगी में तुम्हारे सिवा, तुम देना साथ मेरा ओ हमनवा। तुम देना साथ मेरा ओ हमनवा।
गहना, क्या प्रॉब्लम है तुम्हारी? एक काम ढंग से नहीं कर सकती तुम, और तुम बार बार मौके क्यों ढूंढती हो मेरे पति से चिपकने की? हाँ
मैडम इसने जानबूझ।
तुम ना
उर्वशी शांत हो जाओ, गहना ने जानबूझकर नहीं किया है, गलती से हो गया होगा, जाने दो। आप लोग पार्टी एंजॉय कीजिए।
अब तो हमें यकीन हो गया है कि गहना का ये सीक्रेट काम पापा जी से संबंधित है, तभी वो उर्वशी के सामने उसका इतना साथ दे रहे हैं।
गहना,
गहना, क्या तुम मेरे संग डांस करोगी?
छुपाना भी नहीं आता, छुपाना भी नहीं आता, जताना भी नहीं आता। हमें तुमसे मोहब्बत है, बताना भी नहीं आता। जुबां पे बात है लेकिन सुनाना ही नहीं आता। हमें तुमसे मोहब्बत है, बताना भी नहीं आता, छुपाना भी नहीं आता, जताना भी नहीं आता।
Interesting, very interesting.
जी हाँ, क्या क्या हो गया?
ऐसा पहली बार हुआ है कोई लड़की डांस तो हमारे संग कर रही है पर उसकी नजरें कहीं और है।
ओ, वैसा कुछ भी नहीं है। दरअसल हम हम काम के बारे में सोच रहे थे, बस इसीलिए। हम आपसे एक बात पूछ सकते हैं?
पूछिए।
आप इतने बड़े आदमी हैं और फिर भी आप आप एक नौकरानी के साथ डांस क्यों कर रहे हैं?
क्या है ना, डांस तो कोई किसी के संग भी कर सकता है, और वैसे भी ये डांस फ्लोर चाह नहीं रहा कि आप यहाँ से जाएं, तो बस फिर मैंने मौके का फायदा उठा लिया और आपसे डांस के लिए पूछ लिया।
ओह, ये लाइट को क्या हुआ?
मोहब्बत कैसे करते हैं, कोई तो हमको समझाए। मोहब्बत कैसे करते हैं, कोई तो हमको समझाए। कहीं ऐसा न हो के प्यार बिन।
ये तो इधर आओ। मैंने कहा था ना कि ये बॉक्स gehna को देना है, तो अभी तक यहाँ क्यों पड़ा हुआ है? जाओ और gehna को वो बॉक्स दो।
gehna, तुम्हारे लिए गिफ्ट भेजा है।
जी शुक्रिया।
gehna, gehna, तुम तुम ठीक हो gehna?
गहना, तुम ठीक हो गए ना?
आपका शुक्रिया वंश जी।
गहना, तुम ठीक तो हो ना बेटा?
भगवान का शुक्र है सब ठीक है, गहना को भी कुछ नहीं हुआ। आप लोग खड़े हुए क्या हैं? पार्टी एंजॉय कीजिए, जाइए।
आइए चलो चलो।
गहना तुम भी अपना काम करो।
जी।
ये चक्कर क्या है? गहना कहाँ जा रही है? हमें ऐसा क्यों लग रहा है जैसे ये कुछ तो सोच रही है? जाकर देखते हैं।
गौरव यहाँ आओ।
यही तो निकल कर आई थी, पता नहीं अभी के अभी कहाँ चली गई।
इसका मतलब श्रेया भाभी हमारा पीछा कर रही थी, तब भी वो हमें जबरदस्ती वहां रोक रही थी। अब हमें बहुत ही होशियार रहना पड़ेगा क्योंकि क्योंकि हमें इस बात का किसी को पता नहीं चलने देना है। हेलो, नहीं नहीं, हम हम नौ बजे तक पहुंच जाएंगे। आप फोन पर कह रही थी कि आप उस रात को कभी भी नहीं भूल सकती। ऐसा क्या हुआ था उस रात को?
एक जिंदगी ने जन्म लिया था और एक ने दम तोड़ा था। उस रात मैंने अपने पति को खोया था। उनका अंतिम संस्कार कर कर घर लौट रही थी तो अचानक हॉस्पिटल से फोन आया। पता चला बच्चा पेट में गुम गया। कॉम्प्लिकेटेड डिलीवरी थी। माँ को किसी भी हालत में बच्चे को जन्म देना था। पिता का तो पता नहीं था। और जब मैंने पूछा,
ये लॉकेट, ये लॉकेट मेरी बेटी को दे देना ताकि उसका पिता जब भी आए उसको वो पहचान सके। मैं इसके आधा टुकड़ा उन्हें भेज दूंगी।
ये एक निशानी उस औरत ने मुझे दी थी उस बच्ची के गले में डालने के लिए, लेकिन जब तक मैं उसे ये पहना पाती तब तक उसे किसी ने गोद ले लिया था। मेरी कभी हिम्मत नहीं हुई इस लॉकेट को बेचने की, क्योंकि मुझे हमेशा से ये लगा कि ये किसी की निशानी।
आज हमें पुरानी चीजों में मिल गया था, शायद तुम्हारे कुछ काम आए। ये उसकी आखिरी निशानी थी।
ये उस इंसान का पता है जिसने उस बच्ची को गोद लिया था और इसमें तो उसकी फोटो भी है। मैंने हमेशा से इसे संभाल कर रखा क्योंकि मुझे हमेशा ये लगा कि शायद एक दिन वो बाप अपनी बच्ची को ढूंढता हुआ आएगा ताकि इसकी माँ की मनोकामना सफल हो।
अब इस माँ की मनोकामना सफल हो रही है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हम चलते हैं। एक मिनट, ये कंगन रख लीजिए, हमारी माँ ने इसे शादी के लिए बनवाया था। अब पता नहीं हमारी शादी तो कब होगी, लेकिन शायद ये आपके काम आ जाए।
ये मैं कैसे?
आप समझ लीजिए कि उस माँ की बेटी की निशानी जो आपने इतनी अच्छे से संभाल कर रखी थी ना, वो बेटी आपका धन्यवाद कर रही है। आप लीजिए।
ईश्वर तुम्हें वो सारा प्यार दे जिसके तुम हकदार हो।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद। साहब जी अभी लोगों के साथ यहाँ व्यस्त हैं, उन्हें सबके सामने तो ये हम नहीं दे सकते। हम एक काम करते हैं, हम इसे साहब जी के कमरे में रख देते हैं, वो वहां खुद इसे देख लेंगे।
इस एनवेलप में है क्या? पक्का ये यही लेने आई होगी।
ये साहब जी और और हमारे बापू, ये दोनों एक तस्वीर में। इसका मतलब इसका मतलब ये है कि, कि इस घर का काला टीका, इस घर का काला टीका हम ही है। ये फोटो में कौन है?
ये वही आदमी है जिसने उस बच्ची को गोद लिया था।
वो बच्ची मैं हूँ। इसका मतलब हमारे असली पिता आप हैं।
तुम हमारी छोटी बेटी हो।
माँ को किसी भी हालत में बच्चे को जन्म देना था, पिता का तो पता नहीं था। जब मैंने पूछा तो वो रो दी कि शायद एक दिन वो बाप अपनी बच्ची को ढूंढता हुआ आएगा।
gehna।
मैं आपके बच्चे की माँ बनने वाली हूँ।
हम तुमसे शादी नहीं कर सकते।
क्या?
इसका ख्याल रखना।
उर्वशी के पापा, सब ठीक है ना?
हाँ, उस प्रॉपर्टी के बारे में gehna को कुछ जानकारी मिली थी, बस उसी के बारे में बात कर रहे थे।
वो वंश जी जा रहे हैं।
अरे नहीं नहीं, उन्हें रोको, वो हमारे बहुत खास मेहमान हैं, उन्हें एक दो दिन रुकने के लिए मनाओ।
ठीक है।
ये है हमारी जिंदगी की सच्चाई, आधी अधूरी, टूटी फूटी। क्या गजब ढा दी है आप महादेव। हमें कौन से पापों की सजा दे रहे हैं आपकी कि आप हमसे हमारा सब कुछ बस छीनते ही जा रहे हैं। हमारी किस्मत में चीजें लिखकर अगर आपको उसे मिटाना ही था तो लिखा ही क्यों? पहले आपने आपने हमारी अम्मा, फिर हमारे बापू और फिर हमारा बचपन का प्यार, हमारा gaurav जो इस शहर में आ गया और और अब हमारा कुछ बचा ही नहीं। एक झटके में आपने हमारी जिंदगी खत्म कर दी। हमने आपसे एक शब्द नहीं बोला। यहाँ आकर आपने हमारे gaurav की शादी हमारे नजरों के सामने किसी और से हो गई, तब भी हमने आपको कुछ नहीं बोला। आज तो आपने हमसे हमारा वजूद, हमारी पहचान, हमारी जिंदगी, हमारा सब कुछ छीन लिया। एक झटके में आपने हमारी पूरी जिंदगी झूठ कर दी। आज हमें पता चला कि कि बचपन से हम जिसे अम्मा बापू कहा करते थे, वो असलियत में हमारे अम्मा बापू है ही नहीं। आज तक जो हमारे पिता थे हम उन्हें जानते ही नहीं थे। वो तो बस इस घर में या मालिक बनकर रहे, लेकिन आज हमारे रिश्ते बदल गए हैं। तभी हम ना उनसे और ना किसी और से कुछ कह भी नहीं सकते।
ना उन्हें उन्हें गले लगाकर रो सकते हैं, ना कोई सवाल जवाब कर सकते हैं, कुछ भी नहीं। ये कैसा इंसाफ है आपका महादेव? ये कैसी परीक्षा ले रहे हैं आप हमारी? आप बताइए हमने क्या ऐसा गुनाह किया है कि हमें एक एक साधारण जिंदगी नसीब नहीं हो रही। हर पल हर मोड़ पर आप हमें बस कसौटी देते रह गए। क्यों महादेव, क्यों? बताइए हमें क्यों?
इसका मतलब ये है कि इस घर का काला टीका हम ही।
तुम ये राज किसी को भी नहीं बता सकती।
ओह gehna, तुम्हारा ध्यान कहाँ है आज? gehna, क्या हो गया बेटा? तुम इतनी खोई खोई सी हो आज। आज सुबह से ये बर्ताव कर रही हो तुम, क्या बात है?
तुम ये राज किसी को भी नहीं बता सकती, सुधा को भी नहीं, वरना सब कुछ तबाह हो जाएगा।
साहब जी ने भले ही किसी को बताने से मना किया है, लेकिन हक है इनका सच जानने का।
बोलो।
माँ जी,
ये सब क्या चल रहा है माँ? और क्या है ये काला टीका? घर में क्या बकवास चल रहा है? मेरी कोई बहन है?
तुम हमारी छोटी बेटी हो।
नहीं नहीं बेटा, ऐसी कोई बात नहीं है।
तो फिर घर में काला टीका की बातें क्यों उठ रही हैं? पापा का कहीं कोई नाजायज रिश्ता तो नहीं?
हम अपने पति के बारे में कुछ नहीं सुनेंगे। तुम्हारे पापा कैसे भी हो, हमें उन्होंने धोखा नहीं दिया है, इसलिए हम उनको छोड़कर नहीं गए।
आप सही कह रही हैं माँ, इस घर की औरतें सब कुछ बर्दाश्त कर लेती हैं, पर अपने पति को किसी और के साथ नहीं देख सकती।
मुझे माफ करना बेटा, मैं अपने गुस्से को काबू नहीं कर पाई। पर क्या करें, सुहागने सब कुछ सह सकती है पर अपनी पति की बेवफाई नहीं। जिस दिन हमें पता चलेगा कि तुम्हारे साहब ने हमें धोखा दिया है, उस दिन हमारे प्राण निकल जाएंगे।
महादेव, ये कैसी कश्मकश में डाल दिया है हमें। कैसे बोले हम कि साहब जी के सबसे बड़े धोखे का सबूत हम खुद हैं।
gehna कहाँ है? दिखाई नहीं दे रही।
हमें भी सुबह से नजर नहीं आई। उसकी तबीयत तो ठीक है ना?
तबीयत तो उसकी ठीक ही थी, पता नहीं सुबह से खोई खोई सी थी, पता नहीं क्या हुआ उसे। आपने तो उससे कल बात किया था ना, आपने कुछ कहा तो नहीं उसे?
पराठा दो।
gehna इस घर की नौकरानी है, बेटी नहीं जो आप सब उसकी इतनी फिक्र कर रहे हैं।
उर्वशी, तुम।
Good morning everyone.
Good morning Vansh ji, बैठिए।
संतोष बेटा, ये साफ कर दो।
आया मेम साहब।
उम्मीद है आपको रात में नींद अच्छे से आई होगी, कोई तकलीफ तो नहीं हुई?
जी बिल्कुल नहीं, मेहमान नवाजी के लिए धन्यवाद।
हमने सुना था कि आपको आलू के पराठे बहुत पसंद है, इसलिए आपके लिए बनवाए हैं। ये लीजिए खाइए।
इंटरेस्टिंग।
हेलो जी डॉक्टर साहब, सच में? Thank you so much doctor ji. Urvashi madam के डॉक्टर का फोन था, उनका कहना है कि इनके सारे रिपोर्ट सब पूरी तरह से नॉर्मल है, ये अब बिल्कुल ठीक है और इन्हें और कोई दवाई लेने की जरूरत नहीं है।
कुंडली के अनुसार जो हम देख रहे हैं, हमें नहीं लगता कि ये बहुत जल्द ठीक हो, लेकिन चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है। अगर उसकी बहन जिसके पैर पर काला टीका है, यदि वो पूजा करे तो उर्वशी की हालत में सुधार हो सकता है।
बड़ी अजीब बात है, पंडित जी ने तो कहा था कि वो वो काला टीका वाली लड़की आएगी तभी उर्वशी की तबीयत ठीक हो जाएगी, लेकिन उर्वशी तो अपने आप से ही ठीक हो गई। पंडित जी की भविष्यवाणी कभी गलत तो नहीं होती।
यकीन नहीं होता आप लोग आज भी इन सब चीजों पे यकीन करते हैं। मतलब पंडित की भविष्यवाणी ये बताएगी कि इंसान कब ठीक होगा, डॉक्टर्स की मेहनत, दवाइयों का असर, सब यूं ही। Interesting, very interesting. देखिए, मैं तो इन सब चीजों में नहीं मानता। मुझे ऐसा लगता है कि इंसान अपनी किस्मत अपनी मेहनत से बनाता है और उसे अपनी जिंदगी के फैसले खुद लेने चाहिए, ना कि किसी पंडित और उसकी भविष्यवाणी पर डिपेंड होना चाहिए।
कभी कभी तकदीर ऐसे मोड़ पर ले जाती है जहां किस्मत का खेल आम इंसान को ऐसे समझ में नहीं आता। और ये आज से नहीं, सदियों से चल रहा है वंशी। आजकल की पीढ़ी अपने आप को मॉडर्न दिखाने के चक्कर में अपनी संस्कृति, वेद पुराणों को भूलती जा रही है।
यकीन नहीं होता महेंद्र जी कि आप जैसा आज का नेता ऐसी बातें कह रहा है। मुझे लगता है आपकी और मेरी सोच में जमीन आसमान का फर्क है। और जैसे कि बड़े और बुजुर्ग कहते हैं कि अगर सोच ना मिले तो काम करना मुश्किल हो जाता है। मैं चलता हूं, मुझे कुछ काम है।
हम भी कैसी बातें लेकर बैठ गए। gaurav, तुम वंश के पास जाओ, शायद वो नाराज हो गए हैं, उन्हें मनाओ, हम उन्हें खोना नहीं चाहते।
जी।
gaurav बैठो ना, gaurav तुम बैठो। पापा आप श्लोक भैया को भेज दीजिए ना। ये लो।
श्लोक।